हेलो दोस्तों, नमस्कार। तो दोस्तों, गर्मी की छुट्टियाँ पड़ने वाली हैं और बच्चे अब घर में रहेंगे और सारा दिन कुछ ना कुछ डिमांड करेंगे और हम चाहते हैं कि ऐसा कोई चीज़ बनाएँ जो बहुत फटाफट बन जाए। खुशी से वो उछल जाएँगे और खुशी से हम उछल जाएँगे क्योंकि ये रेसिपी बहुत जल्दी बन जाती है। मिठाई है ना, जिसे shahi tukda कहते हैं, काफ़ी जल्दी बन के तैयार हो जाती है। तो चलिए इस रेसिपी को बनाना शुरू करते हैं। इसके लिए मैंने यहाँ पर देखिए चीनी लिया है और चीनी लेकर उसमें हम पानी डाल देंगे और पानी डालकर इसको मेल्ट होने तक हम इसे पकाएँगे। जब ये उबलना शुरू कर देगा तब हम इसमें डालेंगे थोड़ी सी इलायची, कुटी हुई इलायची इसमें डाल देंगे। आप चाहे तो पाउडर भी डाल सकती हैं या कूट कर भी डाल सकती हैं। थोड़ा सा इसमें हम डालेंगे फूड कलर। यदि आपके पास फूड कलर नहीं हो तो इसके बगैर भी बना सकती हैं और यदि बनाना चाहती हैं और फूड कलर नहीं है तो क्या कीजिए, थोड़ा सा हल्दी भी डालकर इसको आप कलर ला सकती हैं या फिर जो चुकंदर होता है ना उसको भी घिस कर उसका रस निकाल कर भी आप इसको कलरफुल बना सकती हैं। तो देखिए मैंने यहाँ पर थोड़ा सा फूड कलर डाला हुआ है ऑरेंज कलर का और ये देखिए हमारा जो चाशनी है ना वो हो गया है। एकदम चिपचिपा होना चाहिए, बहुत अधिक कड़ा नहीं होना चाहिए, ना ही एकदम पतला होना चाहिए। जैसे तेल होता है ना, तेल हम हाथ में लेते हैं तो कैसा चिपचिपा टाइप का होता है, बस वैसा ही हमें इसकी चाशनी तैयार करनी है और कुछ नहीं करना है। बस हमारी चाशनी रेडी हो गई है, इसे ढककर हम एक तरफ रख देते हैं और अब आगे के प्रोसेस शुरू करते हैं। इसके लिए यहाँ मैंने दो गिलास दूध लिया है, यानी कि आधा लीटर दूध मैंने लिया है और आधा लीटर दूध को गर्म करेंगे। जब ये उबाल आ जाए तब हम इसमें डालेंगे, मैं यहाँ पर डाल रही हूँ होम मेड जो कस्टर्ड पाउडर होता है ना, वो मैंने इसकी रेसिपी बना रखी है, इसका भी मैंने वीडियो बना रखा है, आप ज़रूर मेरे चैनल पर जाकर इसको देखिएगा। यहाँ पर दो चम्मच हम डालेंगे कस्टर्ड पाउडर। यदि आपके पास होममेड कस्टर्ड पाउडर नहीं है तो आप मार्केट से भी लाकर इसको डाल सकती हैं और यदि कस्टर्ड पाउडर आपके पास नहीं है तो आप क्या कीजिए कि यदि मिल्क पाउडर है या फिर कॉर्नफ्लोर है तो उसको भी घोल कर इसमें डाला जा सकता है। तो देखिए यहाँ कस्टर्ड पाउडर को मैंने दो चम्मच लिया है, इसे इसी दूध में घोल लेंगे और घोल कर इसको लम्स ना पड़े तब तक इसी तरह से चलाते रहेंगे। जैसे जैसे इसे चलाएंगे नहीं, हल्का हल्का सा गाढ़ा होने लगेगा। अब इसके टेस्ट को और अधिक इन्हेंस करने के लिए इसमें हम डाल देंगे दो चम्मच चीनी, ज़्यादा नहीं डालेंगे क्योंकि हमने चाशनी भी बना रखी है। बस दो चम्मच चीनी डालकर इसको उबालेंगे। देखिए अभी गाढ़ा हो गया है, कलछी पे हम इसको लेकर चेक कर लेंगे। यदि कलछी पर इस तरह से घुमाएंगे और इस तरह से ये बिल्कुल भी नहीं निकलेगा, यानी कि एक इसके ऊपर हम हाथ से या उंगली से हम निशान बनाएंगे ना तो वो आराम से निशान बन जाएगा, दिखाई देगा निशान। बस उतना ही चाहिए हमें, बहुत अधिक गाढ़ा नहीं बनाना है, नहीं तो वो जैसे जैसे ठंडा होगा ना वैसे वैसे वो गाढ़ा होता चला जाएगा। अब यहाँ पर हम लेंगे रस्क। जी हाँ, जो हम लोग हर रोज़ बच्चों को या तो दूध के साथ या चाय के साथ रस्क देते हैं ना खाने के लिए, बस यही वाला रस्क है। इसको एक बर्तन में लेंगे और इस तरह से फैला लेंगे और हमने जो चाशनी तैयार कर रखी है उस चाशनी को इसके ऊपर रख देंगे। चम्मच की सहायता से सभी रस्क पर हम इस तरीके से चाशनी को फैला देंगे। इससे क्या होगा ना, ये अंदर से भीग जाएगा और हम जब ये डालेंगे ना जो हमने ये घोल तैयार करके रखा हुआ है, दूध का घोल, कस्टर्ड का घोल, इसके ऊपर हम डालेंगे तो ये काफ़ी अधिक मतलब जो अंदर तक चला जाएगा और अंदर अंदर जो हमने चाशनी डाली है वो मीठा भी लगेगा और बहुत अधिक ये सूखेगा भी नहीं। अब हम फिर ऊपर से डालेंगे रस्क और रस्क डालकर इसके ऊपर से हम फिर से चाशनी लगाएँगे और चाशनी डालकर इसे हम चारों तरफ से फैला देंगे और किनारे किनारे जो बच जाता है उसके अंदर भी हम तोड़ तोड़ कर रस्क को डाल देंगे, जिससे कि अच्छा सा ये कवर हो जाए। आप चाहे तो किसी भी बर्तन में भी इसको फैला सकती हैं। अब ऊपर से भी हम इसी तरीके से इस रबड़ी को डाल देंगे और डालकर ऊपर से सजा देंगे। आपकी इच्छा है जैसे सजाइए। मैंने यहाँ काजू बादाम और नारियल पाउडर से इसे सजा दिया है और ऊपर से मैंने थोड़े से ये जो चेरी है ना इसे भी डाल दिया है। आपकी इच्छा है आप जैसा इसे मतलब आप सजाना चाहें सजा सकती हैं। इसे आप दो से तीन घंटे के लिए रख दीजिए फ्रिज में, जिससे कि अच्छे से सेट हो जाए। जब ये सेट हो जाएगा ना तो देखिए ऊपर से एकदम ये कैसे टाइट टाइट सा लग रहा है, तब हम इसे काट लेंगे चक्कू से। मैंने यहाँ से दो से तीन घंटे जो है ना वो रख दिया था फ्रिज में, जिससे कि ये सेट हो गया अच्छे से। अब बाहर निकाल कर इसको अपने मनपसंद पीस में काट लीजिए और काट कर अपने बच्चों को दीजिए खाने के लिए। बच्चे तो क्या कहें, हम इतने खुश हो जाते हैं खाकर इस shahi tukda को कि आप मतलब आ, समझ नहीं सकती हैं कि बच्चे कितने खुश हो जाते हैं। तो और ये बनाना उतना ही आसान है, देखा ना कितना फटाफट बन गया और खाने में तो लाजवाब है। और इन गर्मी की छुट्टियों में इसे आप ज़रूर बनाइएगा, बहुत ट्राई कीजिए, मतलब ज़रूर ट्राई कीजिएगा, बहुत ट्राई नहीं कीजिएगा, सॉरी, ज़रूर बनाइएगा और आप भी खाइए, परिवार को भी दीजिए, बच्चों को भी दीजिए। काफ़ी मतलब मज़ेदार है, रसीला है, अंदर तक इसकी जो रस है ना वो चली जाती है। और हम जो वो रबड़ी तैयार करके रखे रहते हैं ना, ऊपर से ऐसे लगता है कि जैसे ये <clears throat> एकदम खोए जैसा इसका स्वाद आता है, काफ़ी टेस्टी लगता है और काफ़ी रिच भी देखने में भी और खाने में भी लगता है। और इस तरीके से आप ऊपर से कुछ भी सजा सकते हैं, फ्रूट से भी इसको सजा सकते हैं। छोटे-छोटे पीसेस फ्रूट्स को काट लीजिए और काट कर ऊपर से लगा दीजिए, सजा दीजिए। बच्चे इसी बहाने फ्रूट भी खा लेंगे और ये ऊपर से सुंदर देखने में भी लगेगा। तो देखिए अंदर तक कितना ये मतलब रसीला लग रहा है। तो इस गर्मी की छुट्टियों में इस मिठाई को ज़रूर बनाइएगा। वीडियो देखने के लिए धन्यवाद।